Potentiometer बहुत ही अच्छी डिवाइस है, इस पे बेस्ड बहुत सारे सवाल आते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। पहली बात तो इस पे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी बनते हैं क्योंकि ये एक्यूरेट मेजरमेंट देता है of potential difference between two points in a circuit. तो क्यों देता है ये एक्यूरेट? क्योंकि इसमें कोई भी करंट ये ड्रॉ नहीं करता है सर्किट से। जैसा हमने वोल्ट मीटर में देखा था कि वोल्ट मीटर अगर कहीं पे लगा हुआ है इस तरीके से, रेजिस्टर है उसके अक्रॉस हमने वोल्ट मीटर लगा दिया तो थोड़ा सा करंट वोल्ट मीटर अपने अंदर लेता था, तभी उसमें डिफ्लेक्शन आता था उसके अंदर जो गैल्वेनोमीटर है उसमें। यहाँ पर वैसा नहीं होता है, इसीलिए ये एक्यूरेट मेजरमेंट हमें देता है। ओके, इसमें हमारे पास एक प्राइमरी सर्किट होगा, एक सेकेंडरी सर्किट होगा। तो ये जो मैंने बनाया हुआ है ये है हमारा primary circuit. Primary circuit primary circuit में क्या क्या चीज़ें होंगी? देखो हमारे पास एक पहले तो बैटरी लगी हुई है, तो हमारे पास एक बैटरी का कुछ ईएमएफ होता है और उसका इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर लगी हुई है एक वेरिएबल रेजिस्टेंस जो होता है हमारा रियोस्टेट है ना, तो उसको मैं आर एच लिख देता हूँ, रियोस्टेट है ये, उसका रेजिस्टेंस। फिर हमारे पास एक रॉड लगी हुई है ए से लेकर के बी तक इस तरीके से, और ये थोड़ा थिक रॉड होती है तो इसका खुद का कुछ रेजिस्टेंस होता है। बाकी इन वायर्स को हम रेजिस्टेंस लेस मानते हैं, एक्चुअली में उनका भी कुछ रेजिस्टेंस होता है, उसके कारण भी कुछ करेक्शन आता है, उसको बाद में देखेंगे। तो अभी हमारे पास सर्किट में तीन रेजिस्टेंस है, एक इसका, एक इसका और एक रेजिस्टेंस इसका, और ईएमएफ यहाँ पर एक है। तो क्या मैं यहाँ पर करंट लिख सकता हूँ आई, जो करंट इस तरीके से होगा, दिस इज आई, यहाँ से भी इधर आ रहा होगा आई। आई की वैल्यू हो जाती है ईएमएफ डिवाइडेड बाई सारे के सारे रजिस्टर ले लो आप, वो है आर स्मॉल आर प्लस हमारे पास रियोस्टेट का जो है, प्लस कुछ resistance of A B rod जो हमारे पास है उसका भी रेजिस्टेंस होगा। और ये वैल्यू जो भी है किसी भी एक फिक्स्ड सेटिंग के लिए उसकी वैल्यू आने वाली है एक कांस्टेंट। ठीक, अब इसका यूज़ किस तरीके से करते हैं, तो देखो अगर मुझसे कोई पूछे यहाँ से लेकर के यहाँ तक मेरे पास एक पॉइंट मैं ले लूँ, यहाँ पर मान लो इसकी लेंथ ले लेता हूँ एल, और दो पॉइंट्स यहाँ पर हैं, इनके बीच में अगर मुझे पोटेंशियल डिफरेंस पता करना है तो उसकी वैल्यू किस तरीके से मैं पता कर सकता हूँ। देखो पहले तो मैं वी ए बी की बात करूँ, ए और बी के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी I into R A B. अब आई की वैल्यू कांस्टेंट है, आर की वैल्यू देखो मैं क्या लिख सकता हूँ, आर की जगह मैं लिख दूंगा रो एल बाय ए, है ना, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी I into rho into length. अब क्योंकि मैं ए से बी की बात कर रहा हूँ तो उसको मैं बोलूँगा पूरी की पूरी जो लेंथ है उसको मैं कैपिटल एल से डिनोट कर देता हूँ इस तरीके से, rho L divided by area. ठीक, ये है हमारे पास एरिया।
और जो वी ए बी की वैल्यू है, V A B is some constant है ना, जिसकी वैल्यू हो जाएगी I rho upon A times L आ जाती है। और ये जो कांस्टेंट है ये एक्चुअली होता है हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट। पोटेंशियल ग्रेडियंट कैसे हो गया, यहाँ पे आप देखो इसको लिखोगे I rho divided by A, इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है V A B divided by उसकी लेंथ एल। ऊपर क्या है हमारे पास पोटेंशियल ड्रॉप, और नीचे डिनोमिनेटर में हमारे पास है लेंथ, इसी को हम क्या बोलेंगे पोटेंशियल ग्रेडियंट ना। लेंथ में आगे जा रहा हूँ तो पोटेंशियल किस तरीके से कम होता चला जा रहा है, तो इसी को बोला जाएगा पोटेंशियल ग्रेडियंट। तो मैं इसको अब लिख देता हूँ पोटेंशियल ग्रेड ग्रेडियंट। तो ये हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, potentiometer का यही यूज़ होता है। अब देखो मान लो मुझे यहाँ पर एल लेंथ है, इसका पोटेंशियल डिफरेंस पता करना है, तो उसकी जो वैल्यू हो जाएगी ना, तो इस पॉइंट को अगर मैं एक्स बोल देता हूँ, अगर मुझे वी ए एक्स पता करना है तो उसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी, इसका कुछ रेजिस्टेंस होगा इतनी छोटी सी लेंथ का, और वो जो रेजिस्टेंस होगा उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो I into R A X को लिख दूंगा मैं, ए से लेकर के एक्स तक का रेजिस्टेंस, और इसको मैं लिख सकता हूँ this is equal to I rho into L divided by A. और ये देखो आई रो अपॉन ए, ये क्या चीज़ है, आई रो अपॉन ए, ये है पोटेंशियल ग्रेडियंट है ना, this is equal to potential gradient times L. तो हमारे पास potentiometer में यही होता है, जितनी ज़्यादा लेंथ उतना ज़्यादा पोटेंशियल। अक्सर हमें दो अलग अलग लेंथ दे दी जाएंगी और दोनों के बीच में जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो एक्चुअली ये वाली वैल्यू तो कांस्टेंट है तो उसकी लेंथ के प्रोपोर्शनल होता है, और इसी पे बेस्ड बहुत सारी कैलकुलेशंस करते हैं। हम नाप लेते हैं फिजिकली वो लेंथ कितनी है, उसके हिसाब से हमारे पास पोटेंशियल ड्रॉप आ जाता है। इसको डिटेल में देखते हैं किस तरीके के इसमें क्वेश्चंस आते हैं। Potentiometer का यूज़ बहुत तरीके से किया जा सकता है। अभी हम इसका यूज़ करने वाले हैं किसी बैटरी का ईएमएफ पता करने के लिए। तो देखो हमारे पास यहाँ पे प्राइमरी सर्किट है और यहाँ पर ये रियोस्टेट में जो भी हमारे पास वैल्यू रही होगी उसके हिसाब से हमारे पास यहाँ पर कुछ पोटेंशियल ग्रेडियंट आ जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, पोटेंशियल ग्रेडियंट का मतलब क्या हो गया, हमारे पास इस एंड का कुछ पोटेंशियल है, इस एंड का कुछ पोटेंशियल है, दोनों के बीच में कुछ डिफरेंस है, उसको आप इसी लेंथ से डिवाइड कर दोगे तो पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ वही पोटेंशियल ग्रेडियंट आ जाएगा। तो उसको विजुलाइज करने की कोशिश करते हैं। मान लो इसको मैंने बोल दिया कि भाई ये हमारा ज़ीरो वोल्ट है और इनकी वैल्यूज़ के हिसाब से मान लो यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ जाती है कि ये है हमारे पास हंड्रेड वोल्ट। अब यहाँ पर जो वेरिएशन होगा वो लीनियर होगा, तो इन दोनों का जो मिड पॉइंट होगा, क्या मैं उसको बोल सकता हूँ यार ये वाली वैल्यू तो हमारे पास सेवन फिफ्टी वोल्ट आ जा रही है। ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी हमारे पास ट्वेंटी फाइव वोल्ट। ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवेंटी फाइव वोल्ट। और इस हंड्रेड वोल्ट को भी मैं अभी के लिए यहाँ पर लिख देता हूँ नीचे की तरफ। ऑलराइट, अब इसका यूज़ करके मैं किस तरीके से किसी बैटरी का ईएमएफ पता कर सकता हूँ, तो उसके लिए देखो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर अब मैं एक सेकेंडरी सर्किट बनाऊँगा। यहाँ पर मैं बैटरी को लगाने वाला हूँ और मुझे बैटरी में से कोई करंट नहीं लेना है। तो अगर मैं बैटरी को उल्टी लगा दूंगा तो करंट आ जाएगा, इसलिए देखो मैं इस तरीके से कुछ लगाता हूँ और बैटरी का खुद का कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगा। ये हमारे पास बैटरी हमने लगा दी और यहाँ पर से मैं लेता हूँ फिर एक गैल्वेनोमीटर, और उसको गैल्वेनोमीटर को अब मैं यहाँ पर कहीं टच कर सकता हूँ, यहाँ पर कहीं टच कर सकता हूँ, यहाँ पर कहीं टच कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास इसका ईएमएफ है ट्वेंटी फाइव वोल्ट, तो मैं कहाँ पर टच कर दूँ, इसको कहाँ कनेक्ट कर दूँ कि हमारे पास करंट ज़ीरो हो। तो उसके लिए करंट अगर ज़ीरो करना है तो यहाँ पर देखो ये पच्चीस वोल्ट है, मान लो इसका पोटेंशियल ज़ीरो था, करंट की वैल्यू ज़ीरो है, तो यहाँ पर पच्चीस वोल्ट हम ऊपर आ गए। अब यहाँ पे कहीं पच्चीस वोल्ट डाउन द स्ट्रीम में यहाँ पर इस तरीके से अगर कनेक्ट कर दूँ, है ना, ये, तो मेरे पास करंट की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। अगर मैं इसको यहाँ लगा दूँ तो मेरे पास आई की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। आई की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी तो यहाँ पर क्या बोलते हैं हम, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं, नल पॉइंट। नल पॉइंट पे आई की वैल्यू ज़ीरो होती है, I is equal to zero. तो हमें बस यही देखना होता है और इससे हम सारी की सारी कैलकुलेशन करते हैं। अच्छा, उस केस में हमारे पास जो पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा, लेट्स से हमारे पास ये वाली जो लेंथ है, मेजर करने पे ये वाली लेंथ एल आ जाती है, तो हमारे पास ईएमएफ की वैल्यू क्या आ जाएगी, EMF is equal to potential gradient P grad, उसको मैंने लिख दिया, मल्टीप्लाइड बाय लेंथ एल, और यहाँ पर हमारे पास वो वैल्यू 25 वोल्ट के बराबर आ जाएगी। अच्छा एक बात बताओ, इसकी सेंसिटिविटी किस तरीके से डिफाइन की जा सकती है? सेंसिटिविटी मतलब अगर मैंने इसको थोड़ा सा भी सरका दिया तो मेरे पास पोटेंशियल में कितना चेंज आता है। तो अगर मैं लेंथ को मिनिमम जो चेंज कर सकता हूँ, मान लो मैं उसको वन मिलीमीटर सरका सकता हूँ मिनिमम, उससे छोटा सरकाना को मैं काउंट करना नहीं बोलूँगा, मिनिमम मैं इसको कितना शिफ्ट कर सकता हूँ उसके हिसाब से ईएमएफ में मेरे पास कुछ चेंज आएगा, है ना। मैं देखता हूँ जितना ज़्यादा पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा उतनी कम सेंसिटिविटी होगी। मान लो इसको मैंने वन मिलीमीटर शिफ्ट किया और यहाँ पे पोटेंशियल ग्रेडियंट बहुत ज़्यादा है तो ईएमएफ में चेंज बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो ईएमएफ के जो स्टेप्स होंगे वो मेरे बहुत बड़े बड़े होंगे। तो इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ sensitivity of EMF is inversely proportional to potential gradient. इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है।
A potentiometer wire is 100 centimeter long and a constant potential grade difference is maintained across it. इसका मतलब क्या हो जाएगा, पोटेंशियल ग्रेडियंट वहाँ पे कांस्टेंट हो गया। Two cells are connected in series, first to support one another and then in opposite direction. The balance point are obtained at 50 centimeter and 10 centimeter from the positive end of the wire in the two cases. The ratio of the EMF is, बहुत ही अच्छा ही सवाल है। पहले उसको आप ऐसे मानना कि दोनों बैटरी सेम डायरेक्शन में थी, फिर एक को पलट दिया तो ईएमएफ की वैल्यू कम हो जाएगी। सीरीज वाले क्वेश्चंस को यहाँ पे क्लब कर दिया गया है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। कैसे आया? देखो जब दोनों को इस तरीके से लगाया कि दोनों सपोर्ट कर रही हैं अपने आप को, तो हमारे पास इक्विवेलेंट ईएमएफ आएगा E one plus E two, और फिर बाद में एक बैटरी को हमने पलट दिया तो हमारे पास इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना आएगा, E one minus E two. इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ। जब हमारे पास E one plus E two था, ये वाली वैल्यू हमारे पास ऑब्वियसली ज़्यादा होगी, तो हमारे पास बैलेंसिंग हो रही थी फिफ्टी सेंटीमीटर पे, है ना, तो वो वैल्यू कितनी आ जाएगी, fifty multiplied by potential gradient, जो भी होने वाली होगी उसकी value. E one minus E two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ten multiplied by potential gradient. ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर टू। दोनों को आपको डिवाइड कर देना है, तो मेरे पास आता है E one plus E two upon E one minus E two, और इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फिफ्टी अपॉन टेन यानी कि फाइव। तो यहाँ से देखो मैं क्या लिख सकता हूँ, E one plus E two is equal to five E one minus five E two, minus five E two. मेरे पास आ जाता है four E one is equal to six E two, मुझे मिल जाता है E two divided by E one is equal to three divided by two. इसलिए option D is our correct answer. हमें डायग्राम बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। potentiometer को कई बार इस तरीके से यूज़ किया जाता है कि हमारे पास दो अलग अलग बैटरीज होंगी, उनके ईएमएफ को हमें कंपेयर करना है, तो किस तरीके से करोगे? देखो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास ये जो प्राइमरी सर्किट है ना, इसमें रियोस्टेट होता है। रियोस्टेट को हम इस तरीके से फिजिकली मूव करके उसका रेजिस्टेंस की वैल्यू सेट करते हैं। मुझे पता नहीं होता इसका रेजिस्टेंस कितना है, तो यहाँ पर उसके कारण हमारे पास कुछ कांस्टेंट पोटेंशियल ग्रेडियंट तो आ जाता है, लेकिन लेट से मुझे उसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता। तो उस केस में E two is equal to L times into potential gradient, वो मैं कैलकुलेशन कर नहीं सकता। ऐसे में हम क्या करते हैं, हम इस तरीके का एक सेटअप बनाते हैं जहाँ पर हमारे पास दो बैटरीज होती हैं, एक का ईएमएफ मेरे पास नोन होगा, है ना, this will be let say known, और दूसरे का ईएमएफ मैं उससे कंपेयर करके पता कर लूँगा कि वैल्यू कितनी आने वाली है। पहले मैं इसे इधर कंपेयर करूँगा, कनेक्ट कर दूंगा, और फिर उसके बाद देखता हूँ यहाँ पर लेंथ आती है मेरे पास कुछ एल, तो मेरे पास इक्वेशन आ जाती है E one is equal to L one into potential gradient, है ना। ये आ गई मेरे पास इक्वेशन नंबर वन।
फिर मैं इसे इधर कनेक्ट करता हूँ और मेरे पास दूसरी लेंथ आ जाती है एल टू। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, E two is equal to L two into P gradient. ठीक है, ये एक, ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन। यहाँ पर मैं लिख दूंगा E one upon E two, अगर इनको डिवाइड कर दूँ तो वैल्यू आ जाती है L one upon L two. Potential gradient is unknown और उसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती ना, तो इसको आप यहाँ से हटा सकते हो। ऐसे केस में एल वन एल टू आप मेजर कर लेते हो, इनमें से एक ई टू लेट से हमें नोन होता है पहले से, तो उसके हिसाब से हम ई वन की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। इस तरीके से अगर हमें पोटेंशियल ग्रेडियंट नहीं पता करना है तो हम दो ई एम एफ को कंपेयर करके एक का अगर नोन है दूसरी का अननोन है तो आप पता कर सकते हो। इस तरीके से potentiometer का ये भी एक यूज़ होता है। Potentiometer का यूज़ करके मान लो हमने इस बैटरी का ई एम एफ पता कर लिया। इस बैटरी के दो पार्ट होते हैं, एक होता है ई, एक होता है आर। ई की वैल्यू तो हमने पता कर ली। अब अगर मुझे इंटरनल रेजिस्टेंस पता करना है तो इसको मैं किस तरीके से पता कर सकता हूँ? देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये। हम इसमें क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक नॉन रजिस्टर इस तरीके से लगा देते हैं। ये लगा दिया मान लो मैंने कैपिटल आर इस तरीके से। अब ये मेरे लिए एक नई बैटरी की तरह काम करेगा। पहले मैं लिख सकता हूँ मेरे पास ई की वैल्यू जो आ रही थी वो आ रही थी, क्या आ रही थी, पोटेंशियल ग्रेडियंट मल्टीप्लाइड बाय इसकी लेंथ एल वन जो भी थी। बाद में हमारे पास ई एम एफ चेंज हो जाएगा, हमारे पास ई डैश हो जाएगा। ई डैश की वैल्यू कितनी आएगी, देखो हमारे पास दो बैटरीज हैं ये, है ना। इसको आप मानो ये बैटरी वन, ये बैटरी टू। इसके बैटरी का ई एम एफ को मान लो ज़ीरो और इसका ई एम एफ हमारे पास ई है। इन दोनों का रिजल्टेंट ई एम एफ हमारे पास कितना आ जाएगा, वो वैल्यू आ जाती है zero into R plus E into R upon R plus small R. और ये जो ई एम एफ है वो अब इस बैटरी का ई एम एफ है ना, तो वो किसी दूसरी लेंथ पर हमारे पास एल टू पर लेट से वो बैलेंस हो रहा है। तो इस ई एम एफ की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी potential gradient P grad multiplied by L two. एक इक्वेशन वन ये है, दूसरी इक्वेशन टू हमारे पास यहाँ से आ गई। अब इन दोनों को अगर मैं डिवाइड कर दूँ तो देखो हमारे पास ई से ई ये वाला कट जाएगा, हमारे पास वैल्यू आएगी R plus small R divided by capital R is equal to right hand side में आ जाएगा L one divided by L two. इस तरीके से हम इंटरनल रेजिस्टेंस पता कर सकते हैं। और देखो इसमें एक लेंथ बड़ी होगी, बताओ इनमें से गेस करके कौन सी वाली लेंथ बड़ी होगी। एल वन बड़ी है, क्यों बड़ी है? क्योंकि एल वन सिर्फ इसका बैलेंसिंग पॉइंट था। उसके बाद एल टू जो है वो ये वाली जो हमारी बैटरी है जिसका ई एम एफ एक्चुअली कम होगा उसका बैलेंसिंग पॉइंट है, तो वो एल टू एक्चुअली छोटी होगी। तो यहाँ पर हम यहाँ पर इस रेशियो को भी देख सकते हैं, ऊपर वाली वैल्यू बड़ी होनी चाहिए। अब यहाँ पे आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो, या तो आप इसको इसी तरीके से याद रख लो, नहीं तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो स्मॉल are की वैल्यू जो आ जाती है वो आ जाती है L one upon L two minus one times capital R. इस तरीके से भी आप इसको याद कर सकते हो।
Potentiometer में कुछ चीज़ें जो हमें देखनी है। पहली बात तो हमारे पास एक प्राइमरी सर्किट होता है, दूसरा सेकेंडरी सर्किट होता है। हमारे पास जो भी प्राइमरी सर्किट होता है, इसमें हमने यहाँ पे कुछ भी ईएमएफ लगाया ई, तो बेसिकली यहाँ से एक तो पहले तो फिर इसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगा, फिर हमारे पास ये रियोस्टेट लगाया हुआ है, तो इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो एक्चुअली प्राइमरी पोटेंशियल जो हमारे पास यहाँ था प्राइमरी सर्किट का ईएमएफ, उससे कम हो जाती है उसकी वैल्यू। तो यहाँ पर नल पॉइंट सिर्फ तभी आ सकता है जब ई सेकेंडरी की वैल्यू उससे छोटी हो। अगर ये उससे ज़्यादा जाएगा तो हमें किसी भी जगह पे नल पॉइंट ही नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि पोलैरिटी मस्ट बी सेम। तो अगर ये देखो इस तरफ पॉजिटिव हमने रखा हुआ है तो यहाँ पे भी इस तरफ पॉजिटिव होना चाहिए, तभी हमारे पास इसमें डिफ्लेक्शन की वैल्यू ज़ीरो आएगी, तभी हमें नल पॉइंट मिलेगा। अगर आप इसको उल्टा कर दो, मान लो इसको इस तरीके से कर दोगे, है ना, तो इसका पोटेंशियल ज़ीरो है, यहाँ पे पोटेंशियल मान लो प्लस फाइव हो गया, और यहाँ पर भी हमारे पास उल्टा पोटेंशियल है, तो बहुत ज़्यादा करंट यहाँ पे आ जाएगा, तो फिर बैटरी ख़राब हो सकती है, गैल्वेनोमीटर ख़राब हो सकता है। तो पोलैरिटीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। As shown in the figure, a potentiometer wire of resistance 20 ohm and length 300 centimeter is connected with a resistance box RB and a standard cell of EMF 4 volt. For a resistance R of resistance box introduced into the circuit, the null point for a cell of 20 millivolt is found to be 60 centimeter. The value of R is. देखो यहाँ पर हमें ये चीज़ बता दी गई है कि यहाँ पर 60 सेंटीमीटर पे हमें 20 मिलीवोल्ट का इस तरीके से नल पॉइंट मिलता है। तो 60 सेंटीमीटर में 20 मिलीवोल्ट है। क्या आप बता सकते हो सेम पोटेंशियल ग्रेडियंट है तो हमारे पास 300 जब सेंटीमीटर हो जाएंगे तो यहाँ पर ए बी के अक्रॉस कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा। अगर आपको वो पोटेंशियल ड्रॉप पता चल चुका है, है ना, तो आप बेसिकली बता सकते हो यहाँ पर कितना करंट है। आपसे फिर जो भी वैल्यू पूछी गई है उसको आप सर्किट को सॉल्व कर सकते हो। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है 780 ओम्स। अब देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। हमें 60 सेंटीमीटर में मिलता है कितना, 20 मिली वोल्ट। तो यहाँ से मैं देखता हूँ कि 300 सेंटीमीटर में मुझे जो पोटेंशियल ड्रॉप मिल रहा होगा वो मिलेगा 5 इंटू ट्वेंटी, यानी कि 100 मिली वोल्ट इस तरीके से वोल्टेज मिलेगा। अच्छा, मुझे दिया हुआ है कि ये जो वायर है potentiometer का, इसका रेजिस्टेंस है 20 ओम, उसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप इतना है। तो क्या मैं यहाँ पर जो हमारे पास करंट होने वाला है आई, उसकी वैल्यू बता सकता हूँ? ये हमारे पास जो V था, V is equal to I R होगा। पोटेंशियल ड्रॉप आया हमारे पास 100 milli volt is equal to current की वैल्यू मुझे पता करनी है इंटू ट्वेंटी। यहाँ से ये इस तरीके से कट जाता है, हमारे पास करंट की वैल्यू आ जाती है 5 मिली एम्पियर। अब देखो इस सर्किट में 5 मिली एम्पियर का हमारे पास करंट है। हमें यहाँ पर पोटेंशियल लगाया हमने 4 वोल्ट, एक रजिस्टर हमने लगा दिया यहाँ पर आर, इसका रेजिस्टेंस है हमारे पास ट्वेंटी, तो हमें बताना है कि भाई क्या वैल्यू होगी इस आर की जब हमें फाइव मिली एम्पियर करंट मिलेगा। देखो आई की वैल्यू हो जाती है four divided by R plus twenty, है ना, टोटल रेजिस्टेंस टोटल वोल्टेज। यहाँ से आई की जो वैल्यू आ जाती है, वैल्यूज आप रखोगे सीधे सीधे आर की वैल्यू मुझे पता चलेगी फाइव मिली एम्पियर, तो ये हो जाएगा R plus twenty is equal to four upon five into ten raise to power minus three. R plus twenty is equal to four thousand upon five which is basically eight hundred. R की वैल्यू आ जाती है सेवन एट्टी ओम और सेवन एट्टी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा सवाल था, आपको बेसिकली समझना है चीज़ें करी क्या जा रही हैं। इसके अक्रॉस हमें पोटेंशियल दिया हुआ था तो टोटल पोटेंशियल ड्रॉप मैंने पता कर लिया। टोटल पोटेंशियल ड्रॉप पता था, उसका कुछ रेजिस्टेंस दिया हुआ था मुझे ट्वेंटी ओम, तो उससे मैंने पता कर लिया यहाँ पे करंट कितना है। अगर मुझे करंट पता चल गया तो मैंने अब इस सर्किट में देखा भाई इतना वोल्ट था, टोटल रेजिस्टेंस था आर प्लस ट्वेंटी, उसके हिसाब से इतना करंट आ रहा है, तो मैंने आर की वैल्यू पता कर ली। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा वो एक्चुअली एक बहुत ही छोटा सा पार्ट है एक छोटे से क्रैश कोर्स का। जी हाँ, link is in the description. उसमें हमने चालीस दिन में इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों की फिजिक्स कंप्लीटली कवर कर ली है, एक भी टॉपिक नहीं छोड़ा है, तो उसको ज़रूर देखो, बहुत सारे क्वेश्चंस भी उसमें होते हैं। Link is in the description. Colourful notes की पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो जो एब्सोल्युटली फ्री है। पूरे के पूरे कोर्स के नोट्स कलरफुल हैं और सारे के सारे फ्री हैं, डाउनलोड कर सकते हो, link is in the description. साथ में मेरे Vlogging Channel को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। और अब मेरा पेन गिर गया है, मैं जा रहा हूँ, बाय बाय, हम मिलेंगे कल।